हेलो गाइस, ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, खासकर हमारे पेड क्लासेस को लेकर के। ऑलरेडी इसके बारे में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दिया था चैनल पे, करीब 20 दिन पहले ही मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दिया था। तो मैं भी बहुत सारे स्टूडेंट ने उस पोस्ट को नहीं देखा हो या फिर बहुत से स्टूडेंट अभी भी कंफ्यूज्ड हैं, वो पर्सनली मैसेज करके मुझसे पूछते हैं, तो हर एक इंडिविजुअल को उस तरीके से बताना पॉसिबल नहीं है आज के डेट में, इसलिए ये एक नोटिफिकेशन अपलोड किया जा रहा है। अभी आज के डेट में यानी फर्स्ट ऑफ अगस्त के लिए आपका 20% ऑफ रहेगा हमारे जितने भी पेड क्लासेस हैं उन सभी के ऊपर, सिर्फ और सिर्फ मशीन को छोड़ करके। मशीन का सिर्फ और सिर्फ आपको 10% यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा। और ऐसा क्यों है तो अभी हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले जो, जो भी आपका पेड क्लासेस है तो इसका जो वैलिडिटी है भाई, बहुत लोग पूछते रहते हैं, तो ये आपका हमेशा लाइफ टाइम है। ऑलरेडी हमेशा मैंने आपको बताया कि लाइफ टाइम रहेगा आपका, यानी सिर्फ और सिर्फ आपको वन टाइम पेमेंट करना है। उसके बाद अगर फ्यूचर में, जैसे मान लेते हैं 2 साल बाद या फिर 3 साल बाद या फिर 4 साल बाद एक तरीके से आप फिर से पुराने लेक्चर के लिए आप मेरे पास अगर आ रहे हैं तो आपको मुश्किल से जो भी हम लोग अगर मान लेते हैं मेरे पास सीट नहीं है अवेलेबल, बिकॉज अभी हम लोग गूगल ड्राइव के थ्रू दे रहे हैं, तो ड्राइव में हम लोग को अपलोड करना पड़ता है, प्लस उसको मैनेज करना पड़ता है। जो भी आपका स्पेस इशू होता है तो उसको भी एक तरीके से रेक्टिफाई करना, हम लोग उसके लिए फ़ी पे करते हैं। ओके, तो आपने जो भी वन टाइम पेमेंट किया है, जैसे मान लेते हैं अभी हम लोग का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कोर्स है बेसिक इलेक्ट्रिकल, इसका अभी आपको डिस्काउंट के बाद आपका उन्नीस सौ बीस रुपये पड़ेगा, ऐसे इसका एक्चुअल फी चौबीस सौ रुपया है। ओके, तो ट्वेंटी परसेंट आप लेस करेंगे तो आपका उन्नीस सौ बीस पे आकर के प्राइस रुकेगा। तो अभी मान लेते हैं आपने आज के डेट में कोर्स लिया, यानी अभी अगस्त 2020 में लिया, मान लेते हैं आप 5 साल बाद आ रहे हैं मेरे पास या फिर कहिए 3 साल बाद आ रहे हैं, तो उस सिचुएशन में आपको ये फिर से पे नहीं करना है, ठीक है। जो अदर जो भी आपके पास रिसोर्सेस हैं, अदर चैनल जो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, उनके पास एक वैलिडिटी होता है, ठीक है, कि एक साल में देखना है, 6 महीने में देखना है, इससे ज़्यादा हम लोग ड्यूरेशन नहीं दे पाएंगे, ठीक है। उनका भी मजबूरी होता है बिकॉज वो लोग वेबसाइट के थ्रू दे रहे हैं, तो वहाँ पे उनको अपना सर्वर चार्ज, जो भी आपका डोमेन चार्ज होता है, वो सब देना पड़ता है, ठीक है। तो उनका अपना पर्सनल प्रॉब्लम। लेकिन अभी जो हम लोग के साथ है, जो हम लोग खुद से एक तरीके से ये कह रहे हैं कि लाइफ टाइम आपको दिया जाएगा, वन टाइम पे करना है, लेकिन फिर भी अगर आप 5 साल बाद आ रहे हैं, 3 साल बाद आ रहे हैं, सडनली आप बोल रहे हैं हमको लेक्चर चाहिए, तो अगर मेरे पास सीट रहेगा अवेलेबल तो भाई मैं दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज गूगल ड्राइव में आपको पता होगा वहाँ पे एक लिमिटेड सीट होता, सीट होता है हर एक ईमेल आईडी के लिए। ओके, तो सीट रहेगा तो इंस्टेंट मिल जाएगा, अगर सीट नहीं रहेगा वहाँ पे तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, नहीं तो फिर आपको फिर अपलोडिंग फ़ी देना पड़ेगा, ठीक है। अपलोडिंग फ़ी कहने का मतलब जो भी जैसे बेसिक इलेक्ट्रिकल है तो इसमें आपको 160 लेक्चर मिलेंगे, तो 160 लेक्चर में जो भी हम लोग का कॉस्टिंग आएगा वाईफाई का या फिर क्या ही कहिए जो भी हम लोग का डाटा यूज़ होगा उसका आपको फ़ी देना पड़ेगा करीब 200 रुपया, नहीं तो 100 रुपया, जो भी उस समय का चार्ज रहेगा। ओके, बस यही आपको एक तरीके से यहाँ पे ध्यान देना है, बाकी आपका ये लाइफ टाइम रहेगा भाई, ठीक है। और अभी जो स्पेशली मैं ये वीडियो बना रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ बेसिक इलेक्ट्रिकल के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। समझिए, अब ये बेसिक इलेक्ट्रिकल अभी नाम पे आप मत जाइए, अभी समझिए कि कितना इंपॉर्टेंट है। अगर आप पावर सिस्टम और मशीन की बात करें, मेजरमेंट की बात करें, कंट्रोल सिस्टम की बात करें, तो ये जितने भी एडवांस सब्जेक्ट हैं इन सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है ये आपका बेसिक इलेक्ट्रिकल है। बिकॉज एग्जाम में जब आप बैठेंगे ना, खासकर जेई लेवल पे या फिर किसी भी लेवल पे आप बैठ रहे हैं, तो ये बेसिक इलेक्ट्रिकल से ही क्वेश्चन आएगा, करीब आपका 25 से 30 क्वेश्चन आएगा। जेई में तो कंफर्म है 25 से 30 क्वेश्चन आएगा। अब बेसिक इलेक्ट्रिकल का मतलब इतना मतलब इजी वे में लोग ले लेते हैं कि ये रेजिस्टेंस का मतलब होता है, करंट क्या होता है, वोल्टेज क्या होता है, ठीक है, या फिर कहीं इंसुलेटर क्या होता है, ये सब नहीं है भाई, ठीक है। बेसिक इलेक्ट्रिकल एक बहुत ही most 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 important course है पूरे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का। और बेसिक इलेक्ट्रिकल जब तक आपका कवर नहीं होगा, आपसे कोई गवर्नमेंट एग्जाम नहीं निकलने वाला है, और ना ही आपको फिर ये एडवांस सब्जेक्ट समझ में आएगा। Power system, machine, measurement, control system, signal system, E M F T, सब कुछ नहीं समझ में आएगा। तो अभी बेसिक इलेक्ट्रिकल, क्योंकि मैं आपको एक तरीके से यहाँ पे इन्फ्लुएंस कर रहा हूँ, तो इस पर्टिकुलर कोर्स के लिए ना आप जो 1920 रुपये पे करेंगे, यहाँ पे आपका 4 दिन के लिए, ठीक है, 4 डे के अंदर में अगर आपको ये कोर्स नहीं पसंद आता तो आपका पूरा का पूरा पैसा रिटर्न बैक कर दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे कंडीशन यही है कि जो हम लोग लाइफ टाइम देते हैं ना वैलिडिटी, इसके साथ साथ हम लोग डाउनलोडिंग का भी ऑप्शन देते हैं। डाउनलोडिंग कहने का मतलब जैसे बहुत सारे स्टूडेंट क्या है विलेज में रहते हैं, तो उनके पास ट्वेंटी फोर आवर्स जो है हाई स्पीड इंटरनेट अवेलेबल नहीं है, तो उनके लिए हम लोगों ने ये परमानेंट डाउनलोडिंग का ऑप्शन दिया हुआ है। परमानेंट कहने का मतलब एक बार आपने डाउनलोडिंग किया तो वो लेक्चर आपके फ़ोन में या फिर कहीं लैपी में या फिर कहीं जो भी आपके पास हार्ड डिस्क है उसमें आपका लाइफ टाइम रहेगा, उसका कोई एक्सपायरी डेट नहीं है। ओके, तो ये जो आपको 4 डेज़ का जो भी आपको मनी बैक गारंटी यहाँ पे दिया जा रहा है, इसमें आपको डाउनलोडिंग ऑप्शन नहीं दिया जाएगा भाई, ठीक है। 4 दिन यानी जब आप कोर्स पसंद कर लेंगे, जब आप मेरे को कंफर्म करेंगे नहीं सर मेरे को ये कोर्स चाहिए, परमानेंट चाहिए, तो तब जा करके आपको यहाँ पे डाउनलोडिंग ऑप्शन भी इनेबल कर दिया जाएगा। लेकिन 4 दिन के अंदर तक आपका ये डाउनलोडिंग ऑप्शन इनेबल नहीं किया जाएगा, ठीक है, जब तक आप कंफर्मेशन नहीं दें कि मेरे को ये डाउनलोडिंग के लिए भी चाहिए, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। 4 दिन के अंदर में आपको अगर नहीं पसंद आता, आपका ये पूरा का पूरा रिफंड कर दिया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ बेसिक इलेक्ट्रिकल पे। बिकॉज ऐसा नहीं है कि पावर सिस्टम में ये मैं नहीं दे सकता हूँ, मशीन में नहीं दे सकता हूँ, लेकिन ऐसा है भाई कि मेरे को यहाँ पे मैनेज करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, बिकॉज सब चीज़ मैं सिंगल कर रहा हूँ यहाँ पे, तो हर लोगों से फिर मतलब एक तरीके से कहिए बात करना होगा, उसके बाद फिर डिटेल लेना होगा, फिर कंफर्म करना होगा, फिर भेजना होगा, फिर भेजने के बाद कंफर्म करना होगा, समझ रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा एक तरीके से कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा यहाँ पे, और लिमिटेड टाइम होता है मेरे पास, तो ये पॉसिबल नहीं है। तो बेसिक इलेक्ट्रिकल पे मैं कर दे रहा हूँ आपके लिए, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट सोचते हैं यार कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे हम लोग रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, फिर कहिए सेफ गेम खेलना चाहते हैं, फिर कहिए जहाँ पे क्राउड है, ठीक है। सबसे पहले आप किसी भी चीज़ को जज मत कीजिए उसके सब्सक्राइबर के बेसिस पे, बिकॉज ये ट्रेंड चल चुका है कि इनके पास ज़्यादा व्यू है, ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है, तो यहाँ पे कॉन्टेंट ज़्यादा होगा, ठीक है।
अभी हम लोग जो भी कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, उसके ऊपर अगर आप ट्रस्ट करते हैं, ठीक है, फिर हमारे चैनल के ऊपर ट्रस्ट कर रहे हैं तो सही है, नहीं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आपको ये दिया गया, ठीक है, आप यहाँ पे रिस्क ले सकते हैं। और ये आपका लाइफ टाइम रहेगा, लाइफ टाइम डाउनलोडिंग ऑप्शन रहेगा। और लेक्चर की बात करें अगर, ठीक है, जैसे बेसिक इलेक्ट्रिकल में टोटल 160 लेक्चर मिलेगा, 40 मिनट जो होगा एवरेज ड्यूरेशन होगा। और ये 40 मिनट का जो एवरेज ड्यूरेशन मैंने आपको बताया हर कोर्स के लिए होगा, पावर सिस्टम में भी होगा, पावर सिस्टम मशीन एमसीक्यूज में भी होगा, ठीक है, आपका जो मेजरमेंट है उसमें भी होगा, मशीन में भी होगा। और बेसिक इलेक्ट्रिकल के बाद जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो होगा ना, ये आपका मशीन है, ठीक है। लेकिन मशीन को समझने से पहले आपका पावर सिस्टम का थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, बिकॉज हम लोग जब सिंक्रोनस मशीन में घुसते हैं तो वहाँ पे आपको फिर पावर सिस्टम का कॉन्सेप्ट नहीं पता है, तो वहाँ पे फिर आपको समझने में प्रॉब्लम होगा। तो पहले आप बेसिक कवर कीजिए, बेसिक में आपका क्या क्या कॉन्टेंट कवर होगा अभी हम लोग इस बुक से थोड़ा सा एनालाइज कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपका 10-15 लेक्चर यही होगा कि चार्ज क्या होता है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या होता है, रेजिस्टेंस क्या होता है, ठीक है, पोटेंशियल क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है। और अभी यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बता दूँ, ये जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, पोटेंशियल या फिर कहीं सीधे वोल्टेज का जो डेफिनेशन होता है ना, वो स्टार्टिंग के लेक्चर में आपको नहीं समझ में आएगा जब तक कि आप इलेक्ट्रोस्टैटिक ना समझ ले, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक में आपको समझ में आएगा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, ठीक है, जब आप एक तरीके से इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज को पढ़ेंगे उसके बाद, ठीक है। तो स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करके चलना पड़ेगा कॉन्सेप्ट को लेकर के, लेकिन जैसे जैसे हम लोग डेप्थ में पढ़ेंगे वैसे वैसे आपका पूरा पूरा क्लियर होता जाएगा। उसके बाद आपका स्टार्ट होगा थोड़ा सा सर्किट को लेकर के, ठीक है, जो भी आपका फिर आ जाएगा डीसी नेटवर्क आ जाएगा पूरा, ये पूरा कवर होगा। उसके बाद आपका ये थोड़ा सा बेसिक है, वर्क क्या होता है, पावर क्या होता है, एनर्जी क्या होता है, बिकॉज जैसे हम लोग मशीन में आएंगे तब पढ़ेंगे वहाँ पे मैकेनिकल एनर्जी, जैसे अभी ऑलरेडी मोटर चल रहा है तो मोटर में आपको पता है, ठीक है, दो पावर है, इलेक्ट्रिकल पावर और आपका मैकेनिकल पावर, तो उसमें आपको हेल्प करेगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक आ गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट कोर्स है ये आपका। और अगर आप ट्वेल्थ की बात करें या फिर इलेवंथ की बात करें तो ट्वेल्थ और इलेवंथ में दो ही चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, एक तो इलेक्ट्रोस्टैटिक और एक आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। तो सोच सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है आपके इंजीनियरिंग के लिए। उसके बाद अगर आप आगे देखें तो आ जाएगा यहाँ पे कैपेसिटेंस एंड कैपेसिटर। उसके बाद आप आ जाएगा मैग्नेटिज्म एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ये पूरा रहेगा आपका। मैग्नेटिक सर्किट पूरा रहेगा, इसमें बहुत सारे न्यूमेरिकल्स करवाए गए हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पूरा कवर हो जाएगा, इसमें आपको समझ में आएगा लेंज लॉ क्या होता है, ठीक है, या फिर कहीं इंडक्टर क्या होता है, ठीक है, सेल्फ इंडक्टेंस क्या होता है, म्यूचुअल इंडक्टेंस क्या होता है, ऐसा समझ में आएगा। और इसको समझते हैं तो फिर आपको फराडे लॉ भी समझ में आएगा। उसके बाद ये, ये जो चैप्टर है ना, ये बैटरी, क्योंकि ये पूरा का पूरा थ्योरेटिकल है और ये ऑलरेडी हम लोगों ने कवर किया है पावर सिस्टम के एमसीक्यूज में जो आपका यूटिलाइजेशन है वहाँ पे, ठीक है, वहाँ पे आपको इलेक्ट्रोलाइसिस और जो आपका बैटरी का कॉन्सेप्ट होता है वो दिया गया है। उसके बाद बाकी इसमें कुछ है नहीं तो उसको हम लोगों ने यहाँ पे ड्रॉप कर रखा है, तो इसको छोड़ देंगे। बाकी उसके बाद आता है एसी फंडामेंटल, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको समझेंगे तभी आपको थ्री फेज का कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, फिर ये एसी का पूरा यानी एसी करंट हम लोग के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों वो समझ में आएगा। उसके बाद एसी सीरीज सर्किट पूरा कवर हो जाएगा। उसके बाद फेजर अलजेब्रा पूरा कवर हो जाएगा।
और फेजर अलजेब्रा बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज़ जब आप मशीन पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपका फेजर जो होता है आपका जैसे रेक्टेंगुलर फॉर्म हो गया, पोलर फॉर्म हो गया, ठीक है, वो सब कॉम्प्लेक्स फॉर्म क्या होता है सब समझ में आएगा आपको। फिर एसी पैरेलल सर्किट आ जाएगा पूरा, फिर आपका ये थ्री फेज सिस्टम आ जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जाम में। ओके, उसके बाद आपका यहाँ पे आ जाएगा लास्ट एसी नेटवर्क एनालिसिस, ठीक है। और अभी एक चैप्टर बच गया, ये है आपका बेसिक मेजरमेंट एक तरीके से, क्योंकि ये एक अलग ही सब्जेक्ट आ जाता है तो इसको हम लोगों ने अलग में रखा है और यही पूरा का पूरा कंटेंट आपको मिलेगा बेसिक एक तरीके से मेजरमेंट में, ठीक है। ये पूरा आपका एनालॉग आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, उसका फिर आपका आ जाएगा परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल, इसमें एमीटर वोल्ट मीटर रेंज एक्सटेंशन आ जाएगा। उसके बाद फिर आपका इसी पे आ जाएगा, ठीक है, और डायनामो टाइप आ गया तो डायनामो टाइप में भी एमीटर वोल्ट मीटर, उसमें फिर आपका जो टॉर्क का इक्वेशन है वो आ जाएगा, ठीक है। तो ये सब आप देख सकते हैं भाई, खुद से आप देख सकते हैं, ये सब आपको मिलेगा बेसिक मेजरमेंट के अंदर। और इधर है ये सब आपका पूरा आ जाएगा। तो आई होप कि आपको ये समझ में आ रहा हो कितना बड़ा ये पोर्शन है, बिकॉज ये सब जब तक आप नहीं पढ़ेंगे तब तक आपको नहीं पावर सिस्टम समझ में आएगा, नहीं मशीन समझ में आएगा। जैसे मशीन आप पढ़ेंगे तो मशीन में पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पढ़ेंगे नहीं, ठीक है, एच क्या होता है, बी क्या होता है, ठीक है, फ्लक्स क्या होता है, बी एच कर्व क्या होता है, तो मशीन कैसे आपको समझ में आएगा। उसका पावर सिस्टम की बात करें तो पावर सिस्टम आपका मेन जो आपका ट्रांसमिशन लाइन है, लॉन्ग हो गया, शॉर्ट हो गया, मीडियम हो गया, उसमें फिर आपका आ जाएगा जैसे इंडक्टर का कॉन्सेप्ट, करंट लैग क्यों कर रहा है, लीड क्यों कर रहा है, कैपेसिटर है तो चार्जिंग करंट आती है, लीड क्यों करता है हमेशा, ओके। फिर आप स्विच गियर पढ़ेंगे तो वहाँ पे आर्क जो आर्किंग होता है, जो आपका सर्किट ब्रेकर, सब जगह आपका बेसिक कॉन्सेप्ट ही एक तरीके से यूटिलाइज होता है, ओके। तो आप इसको अगर अवॉइड कर दे रहे हैं तो आप आगे बढ़ेंगे एडवांस सब्जेक्ट में तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा भाई, ठीक है। अगर ए ए बी सी समझ में भी आ रहा है ना तो आप जेड तक कभी भी नहीं समझ पाइएगा। तो इस चीज़ को समझिए। आई होप कि आपको हर एक चीज़ क्लियर हुआ होगा यहाँ पे। और जो भी आपको फ़ी को लेकर के लग रहा है ना, ये उन्नीस सौ बीस रुपये बहुत ही एक तरीके से कॉस्टली है, जो एक एक लेक्चर में आप मेहनत देखेंगे, ठीक है, उसके बाद आप जज कीजिएगा, बिकॉज अभी आप न्यू हैं तो इस चीज़ को एनालाइज नहीं कर पाइएगा, ठीक है। कोर्स परचेस करने के बाद ही आपको समझ में आएगा ये चौबीस रुपये फ़ी यहाँ पे इतना क्यों रखा गया है, ओके। और जो भी आपको कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा ना, उस बेसिस पे ये फ़ी बहुत ही बहुत ही लो है एक तरीके से, ओके। उसके बाद पावर सिस्टम है, पावर सिस्टम का अभी with M C Qs, including M C Qs आपका बाईस सौ चालीस रुपये पड़ेगा। उसके बाद आपका जो बेसिक मेजरमेंट है इसका फ़ी आपका चार सौ अस्सी रुपये पड़ेगा अभी डिस्काउंट के बाद बता रहा हूँ। और जो मशीन है आपका, तो मशीन में अभी थोड़ा सा हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं। मशीन में आपका पूरा जो है अभी जो भी हम लोग का कोर्स चलता है भाई, हम लोग का मेन मोटिव होता है GATE plus I S level, ठीक है, ओके। तो अब इसके नीचे में जो भी आपका गवर्नमेंट जॉब का एग्जाम है, जैसे आईटीआई वाले भी हैं स्टूडेंट, डिप्लोमा वाले भी हैं, ठीक है, जेई ये सब जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के लिए कर रहे हैं, तो भाई ये आपका ऑटोमेटिक इसमें कवर हो जाएगा, ठीक है ना। और, और एक चीज़ समझ लीजिए, हम लोग कोई भी क्रैश कोर्सेस हम नहीं बना रहे एक पर्टिकुलर एग्जाम के लिए। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं यूपीपीसीएल के लिए आप कीजिए, भाई ये जो आपका कंटेंट दिया गया है ना, यूपीपीसीएल क्या है, एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को उठा करके या फिर कहिए एक पर्टिकुलर सिलेबस पे ही काम कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि आपके पास ऑल डोर ओपन है। ऑल डोर ओपन कहने का मतलब क्या, आप गेट के लिए भी कर सकते हैं कवर, आईएएस के लिए भी कवर कर सकते हैं, यूपीपीसीएल के लिए भी कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के लिए भी कर सकते हैं, किसी भी जीआरआरबी के लिए भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आप कहिए कि एक यूनिवर्सल की है किसी भी एग्जाम में, खासकर टेक्निकल पोर्शन को लेकर के अगर आप स्ट्रांग होना चाहते हैं तो ये सब आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और एक चीज़ समझिए, सामने वाले का अगर पांच सब्जेक्ट कवर हो रहा है ना, ठीक है, अगर आप किसी से पांच सब्जेक्ट खरीद रहे हैं तो हम लोग का यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ चार सब्जेक्ट ही उसके पांच सब्जेक्ट के बराबर है, क्योंकि एक एक कोर्स में जो आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिया जाता है ना वो काफ़ी ज़्यादा इनफ होता है, ओके, जो कि आपके पैरेलल में कहिए बहुत सारे सब्जेक्ट भी कवर होते जाएंगे, ठीक है। जैसे मशीन चल रहा है तो मशीन में आपका ऐसा नहीं है, मशीन में हर जगह आपका बेसिक ही बेसिक यूज़ हो रहा है, पावर सिस्टम का भी कॉन्सेप्ट यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो अगर आप ये सब ड्रॉप कर देंगे तो मशीन आपको कभी भी नहीं समझ में आएगा। तो I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आया होगा। और एक चीज़ समझिए, बहुत सारे स्टूडेंट कंट्रोल सिस्टम के लिए बोल रहे हैं, तो कंट्रोल सिस्टम भाई देखिए आपका ये लिंक टॉपिक होता है, ठीक है। पूरे इंजीनियरिंग में हर एक चीज़ एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। जैसे आप कंट्रोल सिस्टम पढ़ेंगे तो वहाँ पे आ जाएगा एक तरीके क्लोज लूप सिस्टम। तो क्लोज लूप सिस्टम में आपको पता है फीडबैक चलता है, नेगेटिव फीडबैक, पॉजिटिव फीडबैक। तो फीडबैक कुछ नहीं, एक तरीके से वो सिग्नल होता है, ठीक है। तो अब अभी बताइए कि अगर आप सिग्नल एंड सिस्टम जो एक अपने आप में एक कंप्लीट सब्जेक्ट है उसको आप नहीं पढ़ेंगे तो कैसे वहाँ पर आप फीडबैक को समझ पाइएगा, नेगेटिव फीडबैक क्या है, पॉजिटिव फीडबैक क्या है, ओके। यानी कंट्रोल सिस्टम को पढ़ने से पहले आपको पहले सिग्नल सिस्टम पढ़ना पड़ेगा, सिग्नल सिस्टम क्लियर होगा उसके बाद ही आपको ये कंट्रोल सिस्टम समझ में आएगा, ठीक है। तो ये इतना ईजी नहीं है कि बस बना दीजिए हो जाएगा, हम लोग समझ आए, नहीं। अगर आपको प्रॉपर वे में समझना है तो भाई आपको सीक्वेंस से चलना पड़ेगा। और अभी ये मशीन है तो मशीन के बाद हम लोग का स्टार्ट होगा मशीन का जो एम सी क्यूज़ है जे बी गुप्ता का, उसको कवर करेंगे। उसके बाद फिर हम लोग थोड़ा सा इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर काम करेंगे, because बहुत सारे स्टूडेंट बहुत दिन से वेट कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स को लेकर के। तो बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स पहले कवर करेंगे, उसके बाद फिर जो भी आपका डिमांड होगा उस बेसिस पे हम लोग करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, बाकी अपना प्रिपरेशन करते रहिए। अभी चैनल पे मैं रेगुलर नहीं हूँ, लेकिन फिर भी जितना हो पाता है हम लोग अभी लेक्चर आप लोग के लिए प्रोवाइड कर दे रहे हैं। और कोशिश कीजिए कि कुछ पैसे अपने ऊपर इन्वेस्ट कर पाएँ, ठीक है, because आपको यहाँ पे यानी जो भी पैसे पे कर रहे हैं ना, जैसे दो दिन पहले मैंने एनालाइज किया चैनल पे, जो भी आपका जैसे डीसी मोटर का कैरेक्टरिस्टिक मैंने अपलोड किया था, वहाँ पे कंटिन्यू मैंने करीब पाँच से छः लेक्चर अपलोड किए हैं। तो जैसे जैसे मैं लेक्चर अपलोड करता हूँ, मतलब कंटिन्यूटी जब बनाता हूँ तो व्यू जो है ऑटोमेटिक डाउन आने लगता है। ऐसे क्या मतलब होता है कि डेप्थ में कोई चीज़ समझना नहीं चाहता है, फिर कहिए हर एक चीज़ का आदमी शॉर्टकट ढूंढ रहा है आज के डेट में, ठीक है। तो उस बेसिस पे भाई चैनल पे काम करने का एक तरीके से मोटिव ही नहीं हो पाता, because एक व्यू एक लेक्चर पे जैसे अगर आप स्टार्टर पे देखेंगे तो करीब उस पर सोलह सौ सत्रह सौ व्यू आए, ठीक है। लेकिन उसके बाद जस्ट आगे में देखेंगे जो कैरेक्टरिस्टिक स्टार्ट किया मैंने तो वहाँ पे आपका पाँच सौ छः सौ पे ही आकर के एक तरीके से वो रुक चुका है।
तो ये भी इशू होता है कि जितना हम लोग मेहनत कर रहे हैं तो उतना यूट्यूब पे अर्निंग नहीं है भाई, ठीक है। इसलिए हम लोग यहाँ पे एक तरीके से पेड क्लासेस जो भी आप बोल सकते हैं, तो पैसों को अगर आप छोड़ देते हैं, ठीक है, पैसा अगर आपके लिए मैटर नहीं करता है तो आपके लिए कहिए कि पूरा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आपको बहुत ज़्यादा एक तरीके से नॉलेज एक तरीके से प्रोवाइड किया जाएगा यहाँ पे, और काफ़ी मतलब कॉन्सेप्चुअल होगा भाई, ठीक है। तो प्रैक्टिकली आप बहुत ही स्ट्रांग हो जाइएगा इंजीनियरिंग में खासकर।